Hlo Everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. तो आज के वीडियो का हम लोग का टॉपिक है new criticism, जो कि बहुत टाइम से कमेंट आ रहा था इस टॉपिक के लिए। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जो है अगर आपको समझ में आ जाता है ना, आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब-, भी सब्सक्राइब करना वीडियो अगर आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है, और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन मेंशन किए हुए हैं। इंट्रोडक्शन में है the new criticism was a formalist movement. New criticism जो है एक फॉर्मलिस्ट मूवमेंट है, मतलब जो कि किसी प्रिंसिपल को, किसी नियम को सपोर्ट करता है in literary theory, literary theory में, that dominated American literary criticism, जिसका कि असर रहा, प्रभाव रहा अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिसिज्म पे in the middle of the twentieth century, twentieth century के मिडिल में, ठीक है। ट्वेंटियथ सेंचुरी के टाइम इसका काफी असर देखने को मिलता है new criticism का अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिसिज्म पे। इट एम्फेसाइज्ड क्लोज रीडिंग, या व्याख्या करता है क्लोज रीडिंग, यानी क्लोज रीडिंग की व्याख्या करता है पार्टिकुलरली पोइट्री, और मेनली किस चीज का क्लोज रीडिंग, पोइट्री मतलब कविता का, टू डिस्कवर, ये जानने के लिए how a work of literature function, कि कैसे कोई लिटरेचर का वर्क फंक्शन करता है, काम करता है, as a self content, self content यानी जो खुद से रिलेटेड हो, ठीक है, मतलब स्वयं में समाहित हो, खुद से उसका क्या मीनिंग निकलता है। सेल्फ रेफरेंशियल यानी यही हो जाता है, आत्म संदर्भ में उसका क्या मीनिंग निकलता है, या एस्थेटिक ऑब्जेक्ट, या एस्थेटिक ऑब्जेक्ट से रिलेटेड क्या महत्व निकलता है। एस्थेटिक ऑब्जेक्ट यानी जो जैसे कोई पोइट्री हुआ ना, तो उसमें क्या क्या फिगर ऑफ स्पीच यूज किया गया है, क्या रिदम यूज किया गया, क्या, क्या राइम स्कीम यूज किया गया है, तो इन सब चीज को ध्यान में रखते हुए हम लोग को कोई भी वर्क को जज करना है, ठीक है। According to new criticism, the movement started from John Crowe Ransom's 1941 book the new criticism. तो 1941 में जॉन क्रो रैमसम एक बुक लिख रखे थे new criticism, तो इसी टाइम से ना इस मूवमेंट की, new criticism के मूवमेंट की शुरुआत मानी जाती है। The method of new criticism जो है ना, जो तरीका है new criticism का, इज ए क्लोज रीडिंग, जिसमें कि हम लोग क्या करते हैं, क्लोज रीडिंग करते हैं एंड कंसंट्रेट ऑन, और कंसंट्रेट करते हैं सच ए फॉर्मल एस्पेक्ट, कुछ फॉर्मल एस्पेक्ट, कुछ फॉर्मल पहलुओं, पहलुओं पे, कुछ रूपात्मक पहलुओं पे, जैसे कि रिदम पे, थीम पे, imaginary, metaphors, figure of speech भी आप मेंशन कर सकते हो, तो ईटीसी, इन सब चीजों पे फोकस करते हैं अकॉर्डिंग टू new criticism. अब आगे है the meaning of the new criticism, कि मीनिंग जो अर्थ होता है new criticism का, इज टू एनालाइज, एनालाइज यानी व्याख्या करना, and find the meaning within literature, और लिटरेचर का मीनिंग पता करना by utilising just the text, सिर्फ टेक्स्ट को यूटिलाइज करके, सिर्फ टेक्स्ट को ध्यान में रख के, मतलब कोई कविता है ना वो लिखी गई है, बस उसको पढ़ के जो मीनिंग मेरे अंदर आ रहा है, सबके अंदर अलग अलग मीनिंग आएगा, तो बस उस मीनिंग को यूटिलाइज करना, उस मीनिंग की व्याख्या करना है, ठीक है।
Rather than considering any influence और intention of the author, ना तो हम लोग को कोई ऑथर का कंसंट्रेट मतलब ध्यान रखना है कि ऑथर क्यों इस वर्क को लिखे, किस सिचुएशन में लिखे, ये सब ध्यान नहीं रखना है। या कौन लिखे, अगर वर्ड्सवर्थ लिखे तो उसमें रोमांटिक कुछ एलिमेंट होगा, कुछ नेचर के बारे में होगा, तो ये सब बिल्कुल ध्यान नहीं रखना है कि ऑथर का इंटेंशन क्या था उस वर्क को लिखते टाइम। बस हम लोग को खुद का, खुद को जो टेक्स्ट पढ़ के जो भी आए माइंड में वो यूटिलाइज, वो एनालाइज करना, उसकी व्याख्या करना, इस चीज पे new criticism पे जोर दिया गया है, ठीक है। और द हिस्टोरिकल और cultural background might have had on the work, या फिर कोई भी हिस्टोरिकल, कोई ऐतिहासिक या कल्चरल, कोई पारंपरिक बैकग्राउंड, ये सबको भी, कोई ऐतिहासिक या पारंपरिक बैकग्राउंड को भी हम लोग को वर्क को पढ़ते समय माइंड में नहीं रखना है, सिर्फ टेक्स्ट को यूटिलाइज, टेक्स्ट को एनालाइज करना है, ठीक है। बाकी किसी चीज से इन्फ्लुएंस नहीं होना है टेक्स्ट पढ़ते टाइम। ऐसा किसके अकॉर्डिंग है? New criticism के अकॉर्डिंग है। अब आगे है, their theory focuses on the idea, या थ्योरी जो है इस आइडिया पे फोकस करती है that the true meaning can be found in text, कि जो कोई भी वर्क का जो ट्रू मीनिंग होता है ना वो उसके टेक्स्ट में ही पाया जाता है। The foundation of new criticism was laid in the books and essay written between 1922 to 1932। और जो फाउंडेशन यानी जो आधार रखी गई new criticism की, वो हम लोग को नाइनटीन ट्वेंटी, 1920 से 1930 के बीच जो बुक लिखी गई ना, जैसे आई ए रिचर्ड के द्वारा लिखी गई या आई ए रिचर्ड की बुक जो प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म लिखी गई एंड टी एस इलियट की जो द फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म लिखी गई, तो उसी टाइम क्या माना जाता है ना कि फाउंडेशन नींव रख दिया गया था new criticism का। The approach was significantly developed late however, हालांकि ये जो अप्रोच, ये दृष्टिकोण जो डेवलप हुआ, इसका विकास हुआ, वो थोड़ा लेट हुआ। However by a group of American poet, इसको डेवलप किया गया कुछ ग्रुप अमेरिकन पोएट्स के कुछ ग्रुप के द्वारा एंड क्रिटिक्स, क्रिटिक्स के द्वारा, आलोचकों के द्वारा, इंक्लूडिंग जिसमें कि शामिल हैं John Crowe Ransom, Cleanth Brooks, Robert Penn Warren and William K Wimsatt. तो ये सब शामिल हैं अमेरिकन जो पोएट हैं जिनके द्वारा new criticism को डेवलप करवाया गया, ठीक है। बाकी स्टार्ट तो ये आई ए रिचर्ड और टी एस इलियट के वर्क से ही हो गया था, लेकिन डेवलप इसको बाद में अमेरिका के क्रिटिक्स पोएट करवाएं। फिर आगे है chief exponent of new criticism. New criticism के कुछ मुख्य एक्सपोनेंट यानी जो व्याख्या किए हुए new criticism को, उस पोएट्स के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम आई ए रिचर्ड को मेंशन किए हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। Ivor Armstrong Richard, Ivor Armstrong Richard जो है आई ए रिचर्ड का पूरा नाम है, टुगेदर विथ इलियट, इलियट के साथ is the most influential critic in the twentieth century Anglo American criticism. तो ट्वेंटी सेंचुरी का जो एंग्लो अमेरिकन क्रिटिसिज्म के प्रमुख क्रिटिक आलोचक माने जाते हैं कौन कौन? आई आई ए रिचर्ड और उनके साथ टी एस इलियट। अब आगे he has been considered the father of new criticism. इनको क्या माना जाता है? फादर ऑफ new criticism माना जाता है। इसको हम अंडरलाइन भी किए हुए हैं किनको? आई ए रिचर्ड को। Among the modern I A Richard, अब जो जितने भी आधुनिक पोएट हैं उनमें से जो आई ए रिचर्ड है इज द ओनली, सिर्फ आई ए रिचर्ड है who has formulated a systematic and complete theory of literary art, जो कि एक सिस्टमैटिक और पूरा थ्योरी दी है लिटरेरी आर्ट का। His reputation as a उनकी जो रेप्यूटेशन है as a critic in a limited number critical book he wrote. तो एज ए क्रिटिक वो है ना, कुछ लिमिटेड नंबर कुछ ही बुक लिख रखे हैं as a critic. His first book, उनका जो पहला बुक है the foundation of aesthetics, written with in collaboration with two friends, वो दो फ्रेंड के कोलैबोरेशन के साथ लिखा हुआ गया है, ठीक है। मतलब जो उनका सबसे पहला वर्क है एज ए क्रिटिक I A Richard का द फाउंडेशन ऑफ एस्थेटिक्स, वो अपने दो फ्रेंड के साथ मिलकर लिखे हुए हैं। इन द बुक, इस बुक में the authors have tried to define beauty, authors क्या करते हैं, डिफाइन करने की कोशिश करते हैं ब्यूटी को by studying its effect on readers, और इसका मतलब रीडर्स पे, पाठक पे क्या असर पड़ता है ये भी दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ ब्यूटी इट मीन्स हो जाता है क्या ना कि किसी वर्क के, किसी पोइट्री के ब्यूटी को, ठीक है, इस सेंस में बताया गया है कि कोई वर्क लिखा गया है तो उसकी ब्यूटी के बारे में, उसको पढ़ के रीडर्स पे क्या इफेक्ट पड़ता है ये चीज डिस्क्राइब किया गया है। His second book the meaning of meaning, उनकी जो दूसरी बुक है the meaning of meaning was written with Ogden, वो ऑगडन नाम के पोइट के साथ लिखे हैं। It distinguish between the symbolic use of language, ये मतलब अंतर बताता है हम लोग को, किस चीज में अंतर बताता है, लैंग्वेज का सिंबॉलिक यूज इन साइंस, कि साइंस में कैसे सिंबॉलिक यूज किया जाता है किसी भी लैंग्वेज का, and it's emotionally use in poetry, और पोइट्री में कैसे इमोशनली यूज किया जाता है कोई भी भाषा को, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में अंतर बताए हुए हैं। Practical criticism is based on his lecture room experience, उनका जो नेक्स्ट वर्क है प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म है, जो कि उनके लेक्चर रूम के एक्सपीरियंस, जहां पे वो लेक्चर देते थे ना, कंडक्टेड इन कैम्ब्रिज, कैम्ब्रिज के यूनिवर्सिटी में जो लेक्चर देते थे, तो उनके उस एक्सपीरियंस पे बेस्ड है। कौन सा उनका work, practical criticism. The quality of a good critic is three, says I A Richard. I A Richard का कहना है ना कि एक अच्छे क्रिटिक्स में ये तीन क्वालिटी होना चाहिए। अब कौन कौन सा, a critic should have a strong control over words, एक अच्छा क्रिटिक को वर्ड्स के ऊपर कंट्रोल होना चाहिए, मतलब वर्ड्स का बहुत ज्यादा नॉलेज होना चाहिए, and the effect they produce, और उस वर्ड के वजह से क्या इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है, इट मीन्स उस वर्ड का क्या डीपर मीनिंग है और उस मीनिंग की वजह से किस तरीके का अर्थ निकल पा रहा है, तो इसी सब बिल्कुल गहरा नॉलेज होना चाहिए वर्ड का, वर्ड स्टॉक काफी होना चाहिए एक अच्छे क्रिटिक के पास। He should be a learned person, उसको एक लर्न पर्सन यानी विद्वान आदमी होना चाहिए, बहुत ज्यादा नॉलेजेबल होना चाहिए, and be able to distinguish experience from one other, वो एक दूसरे के अनुभवों को डिस्टिंग्विश यानी अंतर दिखा सके एक दूसरे के अनुभवों में, विचारों में। अब आगे है critic must a sound जज ऑफ वैल्यूज, क्रिटिक्स को एक वैल्यूज का, मूल्यों का एक अच्छा न्यायाधीश होना चाहिए, and have an adequate knowledge of psychology, और उसको साइकोलॉजी मनोविज्ञान का भी अच्छा नॉलेज यानी होना चाहिए, अच्छा ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। अकॉर्डिंग टू आई ए रिचर्ड ये क्वालिटीज क्रिटिक्स में जरूर होनी चाहिए। अब आगे Richard himself possessed this qualities, Richard खुद इन सब क्वालिटीज मतलब ये सब सारी क्वालिटीज जो है रिचर्ड में थी। Richard did a great service to to literary criticism, literary criticism के लिए एक मतलब एक महान काम किया, किसकी सेवा मतलब बहुत अच्छा काम क्या किया लिटरेरी क्रिटिसिज्म के लिए Richard, by linking it with psychology, इसको क्या किया लिटरेरी क्रिटिसिज्म को साइकोलॉजी के साथ जोड़कर एक महान काम किए हुए हैं, कौन, रिचर्ड। अब आगे हम लोग टी एस इलियट के बारे में पढ़ते हैं। Tradition and individual talent are one of the more well known work that Eliot produced in his critic capacity. तो T S Eliot का जो ट्रेडिशन है इंडिविजुअल टैलेंट है, one of the famous work, well known work जाना जाता है, महत्वपूर्ण वर्क के रूप में जाना जाता है, जिसमें कि इलियट अपनी critic capacity as a as a आलोचक, एज ए क्रिटिक, उनकी जो कैपेसिटी है उसको प्रोड्यूस किए हुए। This essay was first published in the Egoist 1919। इस एसे को मतलब ट्रेडिशन इंडिविजुअल टैलेंट को पहली बार द इगोइस्ट में पब्लिश करवाया गया था 1919 में। And later in Eliot first book of criticism, और बाद में जो इलियट का पहला बुक था क्रिटिसिज्म का उसमें पब्लिश करवाया गया, किसमें, द सैक्रेड वुड में 1920 में। In his essay Hamlet and his problem, अपने एसे हैमलेट और उसकी प्रॉब्लम में ही uses the phrase objective correlative. वो किस फ्रेज का यूज करते हैं, ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव नाम के एक फ्रेज का यूज करते हैं। ये बिल्कुल अलग ही टर्म यूज किए थे। ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव क्या होता है ना कि कोई ऐसी घटना, कोई मतलब जब हम अपने किसी भी घटना को किसी ऑब्जेक्ट से रिलेट कर रहे हैं, ठीक है, नॉर्मल लैंग्वेज में समझ रहे हैं कि किसी भी घटना को हम कोई ऑब्जेक्ट से रिलेट कर रहे हैं। मतलब उनका कहना था कि, कि हैमलेट में ना उस तरीके से जो शेक्सपियर है, हैमलेट में जो कैरेक्टर है मेन हैमलेट, उसके मतलब साइकोलॉजी को, उसकी मानसिकता को ठीक से प्रेजेंट नहीं कर पाए, ठीक से मतलब वो सिचुएशन नहीं दे पाए जिसके थ्रू हैमलेट अपनी सारे हैमलेट के माइंड में जो चल रहा था वो प्रोड्यूस हो सके, वो समझ आ सके। जैसे अकॉर्डिंग अगर हम नॉर्मली लैंग्वेज में समझते हैं ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव को, मतलब अभी हम हमको किसी चीज़ पे गुस्सा आता है और गुस्से में हम इस पेन को यहाँ पे गुस्से में फेंकते हैं, तो मेरा जो गुस्सा है वो रिलेटेड किस चीज़ से हो गया, एक ऑब्जेक्ट, एक पेन से रिलेटेड हो गया कि गुस्से में हम कोई चीज़ फेंक दिए, पेन को फेंक दिए, तो इस तरीके का टर्म माना जाता है ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव। मतलब किसी न किसी ऑब्जेक्ट से रिलेटेड हो मेरा इमोशन, मेरा फीलिंग या कोई भी घटना, कोई प्ले का कोई घटना हो जिसमें किसी ऑब्जेक्ट के थ्रू उसको ज़्यादा एक्सप्रेस किया जा सके किसी सिचुएशन के थ्रू, तो वो, वो होता है objective correlative as in normal sense हम बता रहे हैं, मतलब नॉर्मल तरीके से इसका डेफिनेशन बताएं। It describes how emotion are best express, ये डिस्क्राइब करता है कि कैसे इमोशन को बेस्ट तरीके से एक्सप्रेस किया जा सकता है इन पोइट्री, पोइट्री में। And it is a part of his theory of impersonality, और यह उनके थ्योरी ऑफ इम्पर्सनैलिटी कंसंट्रेटिंग उस, उसका पार्ट था। And not on the poet but on the poetry, मतलब जिस, जिसमें क्या थ्योरी ऑफ इम्पर्सनैलिटी का पार्ट था, जिसमें क्या है कि हम लोग को कंसंट्रेट पोएट पे नहीं करना चाहिए बल्कि किस पे करना चाहिए, पोएट्री पे कंसंट्रेट करना चाहिए। Eliot insistence on the fact, Eliot इस तथ्य पे जोर देते हैं that poetry must be impersonal, जो ये बोले थे कि पोएट्री को इम्पर्सनल होना चाहिए, जिस वजह से क्या होता है इसका new criticism के फॉर्मेशन पे काफी ज्यादा हम लोग को प्रभाव देखने को मिलता है टी एस इलियट के इस स्टेटमेंट का कि पोइट्री को क्या होना चाहिए, इम्पर्सनल होना चाहिए। अब आगे है जॉन क्रो रैंसम की बात करते हैं। John Crowe Ransom was an American educator, एक अमेरिकन एजुकेटर यानी शिक्षक थे, स्कॉलर थे, क्रिटिक थे एंड पोएट, पोएट, एसेइस्ट और एडिटर थे, ठीक है। He is considered to be the founder of new criticism, ये फाउंडर ऑफ new criticism यानी बुक लिखे थे new criticism के नाम का, तो ये संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं new criticism के। ही सेज that, उनका कहना है कि critic must study literature, critic को लिटरेचर को स्टडी करना चाहिए, नोट अबाउट लिटरेचर, ये नहीं कि सिर्फ लिटरेचर के बारे में पढ़ना चाहिए, लिटरेचर को पढ़ना चाहिए एक क्रिटिक को, एक आलोचक को, ठीक है। आलोचक को क्रिटिक कौन होता है, जो दूसरे के वर्क को जज करे, उस पर अपना राय दे।
अच्छा बुरा हर तरीके से। In new criticism, new criticism में ही प्रपोज द फॉलोइंग आइडियाज, वो कुछ आइडिया दिए हुए हैं जो कि ये है कि text become the focus on the close reading, कि text becomes the focus on the close reading, वही कि टेक्स्ट पे मेनली टेक्स्ट के क्लोज रीडिंग पे फोकस देना चाहिए। The analyse of a text has to be scientific and precise, जो एनालाइज यानी जो व्याख्या करें हम लोग टेक्स्ट की, वो क्या होना चाहिए, प्रिसाइज यानी बिल्कुल ठीक होना चाहिए और साइंटिफिक होनी चाहिए। अब आगे है personal, historical, moral and biographical details around a text are all rejected in the field of new criticism. According to John Crowe Ransom, क्या होना चाहिए कि पर्सनल, कोई भी व्यक्तिगत, हिस्टोरिकल, ऐतिहासिक, नैतिक या फिर बायोग्राफिकल डिटेल्स को टेक्स्ट के, टेक्स्ट के मतलब अंतर्गत जो भी डिटेल्स हो, वो चाहे पर्सनल हो, ऐतिहासिक हो, नैतिक हो या बायोग्राफिकल हो, तो ये सारे चीज को इग्नोर करना चाहिए in the field of new criticism. New criticism के फील्ड में, यानी new criticism के अकॉर्डिंग ये सारा चीज को इग्नोर करना चाहिए किसी भी टेक्स्ट में, जब हम किसी भी टेक्स्ट को पढ़ रहे हैं, उसको एनालाइज कर रहे हैं, उसकी व्याख्या कर रहे हैं। अब आगे है क्लेनेथ ब्रुक्स, ठीक है। Cleanth Brooks was an influential American teacher, ये काफी महत्वपूर्ण अमेरिकन टीचर थे एंड क्रिटिक थे, whose work was important in establish the new criticism, जिनका वर्क काफी इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण माना जाता है इस new criticism के एस्टेब्लिशमेंट में, new criticism के स्थापना में, विच स्ट्रेस क्लोज रीडिंग, ये भी स्ट्रेस देते हैं, इस चीज पे जोर देते हैं क्लोज रीडिंग पे, and structure analysis of literature, और लिटरेचर के इट मीन्स किसी भी वर्क के स्ट्रक्चर एनालिसिस, स्ट्रक्चर बेस्ड व्याख्या पे जोर देते हैं, ठीक है। इसके में हम ज्यादा मेंशन नहीं किया, आप चाहो तो और दो चार लाइन मेंशन कर सकते हो क्लेनेथ ब्रुक्स के बारे में अगर आपको नोट्स बड़ा करना है तो। अब आगे है विलियम कर्ट्स विमसेट के बारे में पढ़ते हैं। William Kurtz Wimsatt was an also an American professor, ये भी अमेरिकन प्रोफेसर थे of English literary theorist and critics, और इंग्लिश लिटरेरी थ्योरिस्ट भी थे और क्रिटिक आलोचक भी थे। Wimsatt is often associated with a discussion of intentional fallacy. Wimsatt जो है वो रिलेटेड है, संबंधित है किस चीज के डिस्कशन से, इंटेंशनल फैलेसी के डिस्कशन से, ठीक है। विच ही डेवलप, जिसको का, जिसका कि वो विकास किए विथ किसके साथ, मोनैक बियर्ड्सली के साथ, जिसको कि वो डेवलप किए, जिसका विकास किए इन ऑर्डर टू डिस्कस, और क्यों विकास किए कि वो डिस्कस करते थे किस किस चीज का, the importance of an author intention, कि वो ये दिखाने के लिए कि ऑथर का इंटेंशन कितना इंपॉर्टेंट होता है with the creation of a work of art, कि, कि कोई भी जो क्रिएशन वर्क की रचना की जाती है तो उसमें ऑथर का क्या इंटेंशन होता है, उसका क्या महत्व होता है, तो उसी चीज को डिस्कस किए कोई दूसरे ऑथर मोनार्क बियर्ड्सली के साथ, ठीक है। कौन, विमसेट डिस्कस किए। Intentional fallacy is the mistake of attempting to understand the author's intention. तो अकॉर्डिंग टू हिम जो है इंटेंशनल फैलेसी जो है ना वो मिस्टेक है, एक गलती है अटेम्प्ट किसी भी अंडर समझने के लिए, ऑथर के इंटेंशन को समझने के लिए। व्हेन इंटरप्रेटिंग ए लिटरेरी वर्क, जब किसी हम लिटरेरी वर्क को जज कर रहे हो, लिटरेरी वर्क की व्याख्या कर रहे हो, तो वो इंटर इंटेंशनल फैलेसी को गलत बताए हुए हैं, ठीक है। उस टाइम ऑथर की मंशा को ध्यान में रखना, ये चीज गलत बताए हुए हैं।
Such as approach is fallacious, ऐसे अप्रोच को, ऐसे दृष्टिकोण को गलत बताया गया, बिकॉज क्योंकि the meaning of a work, क्योंकि जो मीनिंग होता है किसी भी वर्क का, should be contained solely within the work itself, कि वो सिर्फ उसी वर्क में, अकेले सिर्फ उसी वर्क में निहित होना चाहिए। And attempts to understand the author intention violate the autonomy of the work. और अगर हम उस वर्क में, मतलब एक तो ये हो गया कि अर्थ उसी वर्क में निहित होना चाहिए, कोई भी वर्क हो उसका मीनिंग उसी वर्क में होना चाहिए। अगर हम लोग कोशिश करते हैं कि ऑथर के इंटेंशन की, किसी लेखक की मतलब समझने की कोशिश करते हैं इंटेंशन को वर्क के थ्रू, तो ये क्या होता है, is violate the autonomy of the work. तो ये क्या हो गया, उस, उस वर्क का उल्लंघन होगा, उस वर्क को जज करने के नियम का उल्लंघन होगा अगर हम लेखक की मंशा को ध्यान में रख के उस वर्क को जज करते हैं। अब आगे है रॉबर्ट पेन वॉरेन। तो यहाँ से हम लोग को क्लियर हो रहा है कि हर ऑथर बस टेक्स्ट को एनालाइज करने की बात करते हैं, ना तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, पॉलिटिकल बैकग्राउंड, ना ही किसी लेखक के कोई स्टाइल को ध्यान में रख के, ना किसी लेखक के पॉलिटिकल हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या सोच के लेखक लिखे थे, ये सब वर्क, कोई भी वर्क को जज करते टाइम ये सब माइंड में ना रखकर सिर्फ टेक्स्ट को एनालाइज करने की बात करते हैं new criticism में। हर ऑथर यही चीज बताए हुए हैं। अब आगे है रॉबर्ट पेन वॉरेन की बात करते हैं। तो Robert Penn Warren was an American poet, ये भी एक अमेरिकन पोइट है, नॉवेलिस्ट है, लिटरेरी क्रिटिक्स हैं। He was one of the founders of new criticism, ये भी वन ऑफ द फाउंडर, संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं new criticism के। Along with Cleanth Brooks, Cleanth Brooks के साथ he was also known as the leading representative of new criticism. तो क्लेनेथ ब्रुक्स के साथ ये भी मतलब एक रिप्रेजेंटेटिव यानी प्रतिनिधित्वकर्ता माने जाते हैं, मतलब जिन जिनसे शुरुआत हुई new criticism की तो वही माने जाते हैं। कौन? रॉबर्ट पेन वॉरेन भी। एंड हिज वर्क्स हेल्प्ड, और उनका जो वर्क है वो हेल्प करता है revolutionise the teaching of literature, मतलब एक क्रांति का काम करता है लिटरेचर के टीचिंग में, by bringing new criticism into America's college classroom. ये क्या किया कि new criticism वाले कॉन्सेप्ट को, new criticism वाले आइडिया को अमेरिका के कॉलेज जो था अमेरिका का, उसके क्लासरूम तक लाए, उसका क्रांतिकारी इफेक्ट को कॉलेज के क्लासरूम तक लाए कि उस टाइम के बाद ये new criticism पढ़ा जाने लगा कॉलेज में। ठीक है, तो यहाँ पे जो है नॉर्मली हम जो भी ऑथर इंपॉर्टेंट थे वो डिस्कस कर लिया। अब आगे हम लोग कंक्लूजन देखते हैं। दस, इस प्रकार new criticism focused on the purity of act, act की प्योरिटी पे, कार्य की प्योरिटी पे बेस्ड है new criticism, of reading, reading की, एंड एनालाइज विदाउट बोदरिंग, और उसकी व्याख्या पर विदाउट बॉदरिंग अबाउट हिस्टोरिकल और political perspective around the text, मतलब टेक्स्ट के अराउंड, टेक्स्ट के चारों ओर जो भी हिस्टोरिकल, ऐतिहासिक और राजनीतिक स्थिति रही, जो भी कारण रहे, उन सबको इग्नोर करते हुए सिर्फ टेक्स्ट को एनालाइज करना, इस चीज पे मेन बेस्ड है new criticism. To apply new criticism, एक new criticism को अप्लाई करने के लिए critic must look only at the text, एक क्रिटिक को, एक आलोचक को सिर्फ टेक्स्ट पे को लुक करना चाहिए, टेक्स्ट को देखना चाहिए of a work of literature, मतलब लिटरेचर के किसी भी टेक्स्ट को देखना चाहिए, किसी भी वर्क के सिर्फ टेक्स्ट को ध्यान में रखना चाहिए, and find its meaning by looking at the themes, और इसका मीनिंग ढूंढना चाहिए टेक्स्ट के अंदर ही किस चीज को, इसके थीम्स को देखते हुए, स्ट्रक्चर को देखते हुए, लिटरेरी डिवाइस को देखते हुए जो कि उसमें प्रेजेंट है, उपस्थित है। It means figure of speech, rhythm, meter, ये सबको ध्यान में रखते हुए उसी टेक्स्ट में ही मीनिंग ढूंढने की कोशिश करना चाहिए। New criticism takes the idea of text. New criticism जो है विचार लेता है टेक्स्ट का as an isolated cerebral process. ये एक आइसोलेटेड यानी अलग है सबसे, और सेरेब्रल प्रोसेस है, मस्तिष्कीय क्रिया है। New criticism जो में जो हम वर्क को जज करते हैं ना, वो हम लोग के सेरेब्रल प्रोसेस पे डिपेंड करता है, अकेले मतलब मस्तिष्क क्रिया पे डिपेंड करता है। Away from the politics, morality and history etc. तो मतलब इन सबसे दूर, हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, मोरालिटी, इन सबसे दूर किस चीज पर डिपेंड करता है, हमारे सेरेब्रल प्रोसेस पर डिपेंड करता है। जो New Criticism का आइडिया है, New Criticism में जो टेक्स्ट को एनालाइज करने का जो तरीका है वो हमारे सेरेब्रल प्रोसेस पर डिपेंड करता है, ना कि पॉलिटिक्स, मोरालिटी और हिस्ट्री पे। ठीक है, तो यहाँ पे जो है ये वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके सिलेबस का है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो को कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।